हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक मैथ का टॉपिक स्टार्ट करेंगे, समाकलन। इंग्लिश में इसको बोलते हैं Integration. तो समाकलन को समझने के लिए, समाज समाकलन को पढ़ने के लिए सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ, उसको ध्यान से समझें। जैसे मैं यहाँ पे एक फिगर बनाता हूँ, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में मान लीजिए एक फिगर है। सपोज कर लीजिए कि एक एक्स एक्सिस है, दूसरा आपका वाई एक्सिस है। ये सपोज कर लिया जाए कि ये एक्स एक्सिस है और ये आपका क्या है, वाई एक्सिस है। तो अगर मैं इस फिगर में कोई मान लीजिए कि एक फिगर मैं यहाँ बनाता हूँ, इस फिगर में अगर पूछा जाए कि ये जो फिगर बना हुआ है इसका एरिया बताइए, तो ये देखने में ऐसा लग रहा है कि मान लीजिए एक रेक्टेंगल है। अगर ये रेक्टेंगल है तो आसानी से इसका एरिया हम लोग पता कर सकते हैं। और इसका एरिया निकालने के लिए हम डायरेक्ट क्या करेंगे, लेंथ और ब्रीथ का क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। मतलब लेंथ और ब्रीथ का जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका एरिया मिल जाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मेरे पास एक ऐसा फिगर है जिसमें हमें उस फिगर का एरिया नहीं मालूम है, जैसे ये रेक्टेंगल के शेप का है तो इसका एरिया हमें मालूम है, कोई सर्कल अगर होता तो इस सर्कल का भी एरिया भी हमें मालूम है, कोई आपका स्क्वायर होता तो उसका भी एरिया हमें मालूम है। लेकिन कुछ ऐसे शेप भी होते हैं जिनका एरिया हम लोग डायरेक्ट फार्मूले के हेल्प से नहीं निकाल सकते। जैसे मान लीजिए एक दूसरा फिगर मैं बनाता हूँ, इस फिगर को ध्यान से समझे। मान लीजिए कि इस फिगर में आपको जो कोई भी एक आपका फिगर दिया है, सपोज कर लीजिए ऐसा दिया है, एक कर्व दिया है ग्राफ, इसमें कह रहा है कि एक पॉइंट यहाँ पे है <clears throat> ए और एक पॉइंट यहाँ पे है बी। कह रहा है ए से बी तक जो ग्राफ गया है उसका यक्स अक्ष के साथ कितना एरिया वो घेर रहा है, वो एरिया आपको पूछा रहा है। मतलब यक्स अक्ष के साथ ये वक्र कितना क्षेत्रफल घेर रहा है, वो क्षेत्रफल अगर मुझे निकालना हो, अगर आपसे पूछा जाए ये वाला क्षेत्रफल बताइए, तो ये क्षेत्रफल अगर निकालना हो तो किस तरीके से निकाल सकते हैं। मान लीजिए ए है तो ये ए डैश मैंने मान लिया, ये मान लिया बी डैश है। तो ये जो क्षेत्रफल है, इस क्षेत्रफल को किस तरीके से निकाला जाए, अगर इसको पूछा जाए तो इसका कोई सूत्र नहीं होता है, इसका कोई फार्मूला नहीं है कि हाँ इस फार्मूले से आप इसका एरिया निकाल सकते हैं। तो ऐसे फिगर का जिसका हमें एरिया नहीं मालूम है, ऐसे फिगर का एरिया निकालने के लिए हम लोग एक काम कर सकते हैं, इसको एक छोटे से पार्ट में डिवाइड कर दें। एक छोटे से पार्ट में डिवाइड करने का मतलब इतना छोटा पार्ट ले लें, जैसे मान लीजिए बीच में मैंने एक छोटा सा पार्ट लिया, ये छोटा सा पार्ट मैंने इसको कट कर लिया। ये जो छोटा सा पार्ट मैंने लिया है, इस छोटे से पार्ट में मैंने मान लिया इसका जो विड्थ है, इसका जो मोटाई है वो आपका कितना है, डी एक्स है। डी एक्स का मतलब होता है जब हम लोग जो दूरी बहुत छोटा लेते हैं तब वहाँ पे उसको प्रदर्शित किया जाता है डी एक्स से। अगर एक बहुत छोटा सा इसमें डी एक्स लिया जाए तो ये देखने में आपका ऐसा लगेगा जैसे एक आयत है, आसानी से इसका क्षेत्रफल मिल जाएगा। अगर मैं पूरे इस पूरे क्षेत्रफल को ऐसे ही छोटे-छोटे आयत के रूप में तोड़ूं, जैसे एक इस तरीके से काट लिया जाए, एक दूसरा इस तरीके से काट लिया जाए, तीसरा इस तरीके से काट लिया जाए, ऐसे इस पूरे क्षेत्रफल को छोटे-छोटे भाग में जब काट लिया जाए तो यहाँ से जब इसको मिलाएंगे, चूँकि जब भाग बहुत छोटा होता है, ये जो वक्र है जो इस तरीके से दिख रहा है, ये वक्र बिल्कुल सीधा हो जाएगा। तो ये बिल्कुल किसकी तरह नज़र आने लगेगा, बिल्कुल आयत की नज़र, तरह नज़र आने लगेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि इस पूरे क्षेत्रफल को निकालने के लिए मुझे इन सभी छोटे-छोटे टुकड़ों को जोड़ना पड़ेगा। अब ये जो छोटा-छोटा टुकड़ा मैंने लिया है, इस छोटे टुकड़े में मैं ये मान लेता हूँ कि जो यहाँ से यहाँ तक का जो लंबाई है ये मान लेता हूँ मैं वाई वन है, और ये इसकी जो चौड़ाई है वो कितना है, डी एक्स ही है, समान चौड़ाई का मैंने माना है। और जो दूसरा वाला आयत है उसका लंबाई मान लीजिए वाई टू है, चौड़ाई आपका डी एक्स है। ऐसे अगर सबका क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम क्षेत्रफल निकालेंगे कैसे, हम लिखेंगे क्षेत्रफल बराबर लंबाई मान लीजिए वाई वन है, चौड़ाई आपका कितना है, डी एक्स है। ये छोटा, ये पहले वाले आयत का क्षेत्रफल आ गया, फिर प्लस लगाएंगे दूसरे वाले आयत का निकालने के लिए मैंने मान लिया Y two into D X, फिर प्लस लगाएंगे तीसरे वाले का निकालने के लिए वाई थ्री इंटू क्या करेंगे, डी एक्स। ऐसे ये बढ़ता जाएगा। ऐसे मान लिया मैंने जो लास्ट तक यहाँ तक जब मैं पहुँचा तो मैं इसकी लंबाई क्या मान लेता हूँ, ये वाई एन है और चौड़ाई उतना ही है, डी एक्स है। तो लास्ट में हम क्या लिखेंगे, plus Y N into D X. अगर इन सभी को जोड़ दिया जाए तो ये इस ए से लेकर बी तक जो क्षेत्रफल हमें दिख रहा था ये पूरा क्षेत्रफल आ जाएगा। ये जो पूरा क्षेत्रफल आया है, इस क्षेत्रफल को लिखेंगे कैसे, अब इतना बड़ा क्षेत्रफल नहीं लिखा जाता, इसको शॉर्टकट में लिखा जाता है सिग्मा की तरीके से। इसको ऐसा लिख सकते हैं सिग्मा, सिग्मा का मतलब होता है योगफल। सिग्मा का जो चिन्ह यूज किया जाता है योगफल के लिए यूज किया जाता है, ये बीजगणितीय योगफल को दर्शाता है। तो सिग्मा लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे वाई आई इंटू कितना, डी एक्स। वाई आई लिखा है, इसमें ये कहा जाता है कि आई बराबर एक यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे कितना लिखा जाएगा, एन।
इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग वाई I D x का योगफल निकाल रहे हैं, कहाँ से कहाँ तक, एक से लेकर एन तक। अगर यहाँ पे आई के स्थान पे एक रखा जाए तो y n d, y one d x आ जाएगा, ये पहला वाला पद। अगर आई बराबर दो रखा जाए तो वाई टू डी एक्स दूसरा आ जाएगा, तीन रखा जाए वाई थ्री डी एक्स तीसरा आ जाएगा, ऐसे करते हुए योगफल आता जाएगा। तो ये जो पूरा हमने योगफल लिखा है, इसको अगर हम बीजगणितीय योगफल के रूप में लिखें तो इस तरीके से लिख सकते हैं। ये जो हम लोगों ने क्षेत्रफल निकाला है, इस क्षेत्रफल में जो सिग्मा है ये बीजगणितीय योगफल को दर्शाता है। लेकिन जब हम लोग गणित का ब्रांच पढ़ते हैं, मैथ का ब्रांच पढ़ते हैं, तो मैथ में जब हम लोग कैलकुलस पढ़ते हैं तो कैलकुलस में इसी योगफल को, कैलकुलस में इसी योगफल को एक अलग चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है। वो चिन्ह इस तरीके का होता है, ये इस तरीके का एक चिन्ह होता है कैलकुलस में जिसमें योगफल को प्रदर्शित किया जाता है। मतलब बीजगणित में योगफल को सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं, लेकिन कैलकुलस में उसी योगफल को ये चिन्ह द्वारा प्रदर्शित करते हैं। और जब इसके स्थान पे ये लिखते हैं तो इसके वाई आई के स्थान पे हम लिख देंगे, मान लीजिए ये पूरा यहाँ से यहाँ तक का जो इसका औसत जो आपका लंबाई है वो आपका वाई है, तो लिख दिया जाएगा वाई इंटू डी एक्स। ये किसका मान आ गया, क्षेत्रफल का। और ये जो हमने लिखा है, सॉरी, ये मैंने जो लिखा है, ये जो चिन्ह लिखा है वाई इंटू डी एक्स में, इस चिन्ह का नाम होता है समाकलन। इसी चिन्ह का नाम क्या होता है, समाकलन। मतलब इसी चिन्ह, ये समाकलन का चिन्ह होता है। मतलब कैलकुलस में जो योगफल का चिन्ह होता है उस योगफल के चिन्ह को क्या कहा जाता है, समाकलन। इससे इसका अर्थ क्या हुआ कि जो Integration, इसको इंग्लिश में Integration कहते हैं, तो पढ़ते क्या हैं, integration of y into d x. अब ये जो मान है ये किसके बराबर था, तो ये आंसर है, ये इस पूरे योगफल के बराबर था। किसके बराबर था, ये था y one into d x, ये था y two into d x, ऐसे बढ़ते हुए जा रहा था, ये था y n into d x. मतलब इस पूरे को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो मतलब ये समाकलन यहीं से स्टार्ट होता है। इससे सीधा सीधा पता चलता है समाकलन का प्रयोग हम कहाँ पे करते हैं, जहाँ पे हमें अनियमित जो क्षेत्रफल होते हैं, जो अनियमित आकृति होते हैं, उसका क्षेत्रफल निकालना होता है। हम लोगों को ये पता था कि आयत का क्षेत्रफल क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई। हम लोगों को पता है कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर, लेकिन हम लोगों को ऐसी आकृति का क्षेत्रफल नहीं मालूम है। तो ऐसी आकृति का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम समाकलन का प्रयोग करते हैं। अब समाकलन में हम ये दो चीज़ें, एक चीज़ नोट करते हैं, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। इस योगफल में देखिएगा, ये योगफल का चिन्ह आपको नजर आ रहा है और वाई वन और डी एक्स में गुणा का चिन्ह है। मतलब समाकलन करते समय हम दो प्रोसेस का यूज करते हैं, एक गुणा का, दूसरा योगफल का। और हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में ये पढ़ा है कि जो अवकलन होता है, जो अवकलन होता है वो किससे प्रदर्शित किया जाता है, डी वाई बटे डी एक्स। डी वाई बटे डी एक्स को आप ऐसा कह सकते हैं Y two minus Y one, और डी एक्स को आप लिख सकते हैं X two minus X one. तो ये जो आपका है ये अवकलन को बताता है। समाकलन ये समाकलन को बताता है, ये किसको बताता है, अवकलन को। समाकलन को हम प्रदर्शित करते हैं Integration वाई डी एक्स से, और अवकलन को हम प्रदर्शित करते हैं डी वाई डी एक्स से। अब थोड़ा सा इन दोनों को कंपेयर करते हैं और समझते हैं इन दोनों में क्या डिफरेंस है या क्या समानताएं हैं। तो अब देखिए यहाँ पे क्या किया है, घटाया गया है और बटा किया गया है, इसका मतलब भाग दिया गया है। तो अवकलन में हम क्या करते हैं, घटाते हैं और भाग देते हैं, लेकिन समाकलन में क्या किया गया है, जोड़ते हैं और गुणा करते हैं। मतलब समाकलन अवकलन में क्या क्या चीज़ें कहाँ दिख रही है, यहाँ पे घटाया जा रहा है, यहाँ पे जोड़ा जा रहा है, यहाँ पे भाग दिया जा रहा है, यहाँ पे गुणा किया जा रहा है। इससे ये पता चलता है कि आप ये जानते हैं कि माइनस का उल्टा क्या होता है, प्लस, माइनस का व्युत्क्रम क्या होता है, प्लस, और आपका भाग का व्युत्क्रम क्या होता है, गुणा। इससे ये पता चलता है कि अवकलन का जो व्युत्क्रम होता है वो किसके बराबर होता है, वो समाकलन के बराबर होता है। यही कारण है कि हम बोलते हैं क्या, अवकलन का प्रतिलोम समाकलन कहलाता है। अवकलन का प्रतिलोम क्या कहलाता है, समाकलन कहलाता है। इससे ये पता चला कि जब हमें अवकलन का सूत्र मालूम रहेगा, उसकी सहायता से हम समाकलन का सूत्र आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू हम समझें, जैसे हमें ये पता है कि d d x of sine x, तो साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस एक्स। तो अगर साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स है तो ये कहा जाता है कि कॉस एक्स किसका अवकलन है, साइन का। जब इसका उल्टा करेंगे मतलब कॉस का समाकलन करेंगे तो लिखेंगे integration of cos x into d x, तो बराबर आपको क्या मिलेगा, साइन एक्स मिलेगा। ये जो कॉस एक्स डी एक्स लिया लिखा गया है इसका मतलब क्या है कि कॉस एक्स का समाकलन किया जा रहा है और डी एक्स का मतलब हमें ये बता रहा है एक्स के सापेक्ष, डी एक्स का और कोई मतलब नहीं होता है। डी एक्स आपको केवल ये बताता है कि हम किसके सापेक्ष समाकलन कर रहे हैं, एक्स के सापेक्ष। तो देखिए साइन का अवकलन कॉस, तो कॉस का समाकलन क्या हो जाएगा, साइन। इसलिए बोला बोला जाता है कि ये एक दूसरे के क्या होते हैं, प्रतिलोम होते हैं। ठीक है, यहाँ तक आप लोग का समाकलन का इंट्रोडक्शन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगा समाकलन कितने प्रकार के हो सकते हैं और समाकलन के क्या-क्या सूत्र हो सकते हैं। Thank you.